Puzzle आपकी मुख्यतः दस प्रकार की पजल्स होती हैं, ठीक है। कितनी? दस प्रकार की पजल्स होती हैं, ठीक है। अब इनमें जो है क्या करना है, पहले तो देखो पजल सॉल्व करने से पहले एक तो देखो पहेली के सामान्य नियम या फिर जनरल रूल्स ऑफ पजल, या फिर ये कहें पजल को सॉल्व करने से पहले कुछ चीजें हमें ध्यान में रखनी होंगी। जैसे भैया कि अगर कि आप पजल सॉल्व कर रहे हो, थोड़ा सा हम दोनों सेंटर में आ गए हैं, चलो ठीक है, इसी साइड ही सही थे, ठीक है, वो क्या है कैमरा का एंगल सही नहीं है, ठीक है। तो पहेली के सामान लिए पजल को पहले पढ़िए और जो सौ प्रतिशत सटीक जानकारी है उससे पजल की शुरुआत कीजिए। अगर कि आपको हंड्रेड परसेंट, अ, मतलब कि जो जानकारी हंड्रेड परसेंट दी हुई है या फिर कहें सौ प्रतिशत सत्य है उसको पहले लिखिए, जिनमें कंफ्यूजन है उसको मत लिखिए, ठीक है। और एक प-, बहुत ही अच्छा रूल है, ठीक है, ये हमेशा आपकी पजल में कंफ्यूज करता है। देखो अगर कि जो कहे तो वो हमेशा वाक्य के दूसरे व्यक्ति को दर्शाता है एवं और वाक्य के पहले व्यक्ति को दर्शाता है। अगर कि कोई कह रहा है कि, अ, आर, आर जो है एस के दाईं तरफ बैठा है, ठीक है, जो, जो, जो पी के बाईं ओर है, तो इस तरीके से मतलब कि कहने का मतलब कि इस तरह से कि पहले और दूसरे को दर्शाता है। तो जो हमेशा वाक्य के दूसरे वाक्य को दर्शाता है और आपका और किसको देखा, वाक्य के पहले व्यक्ति को दर्शाता है। ये तो हो गया भैया पजल के सामान्य नियम। पजल देखो पहले तो ये चीज है कि जो हंड्रेड परसेंट ट्रू है या फिर एक है सौ प्रतिशत सटीक जान, सटीक जानकारी है तो उसको पहले आप नोट करिए। चलिए शुरू करते हैं पहली पजल से। इससे आपको अगर ये हम पजल सॉल्व कराएँगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो पहली पजल दी हुई है, फर्स्ट नंबर वन, आठ व्यक्ति A B A C F J P R T और भी एक वर्गाकार मेज के चारों ओर इस प्रकार बैठे हैं कि उनमें से चार कोने में मेज के बाहर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं, जबकि अन्य चार मेज की भुजा के मध्य में अंदर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं। यहाँ पर क्या कह रहा है, उनमें से चार, यहाँ पर पहले तो हम वर्गाकार मेज बना लेते हैं, ठीक है, ये बना ली भैया हमने एक वर्गाकार मेज, ठीक, थोड़ा वर्गाकार नहीं लगे, ठीक है, लेकिन वर्गाकार मेज है, ठीक है, ये बना ली हमने वर्गाकार मेज। एक वर्गाकार मेज के चारों ओर इस प्रकार बैठे, उनमें से चार कोने में मेज के बाहर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं, यानी कि चार कोने में, चार जन यहाँ पर कहाँ बैठे हैं, कोने में बाहर की ओर मुख करके, कहाँ बैठे हैं, बाहर की ओर उन्मुख होकर, उन्मुख में से होता है मुख करके बैठे हैं, ठीक है, तो बाहर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं।
तो चार हमने इस कोने पे बैठा लिए। हमेशा दो संभावनाएं बना के चलना, दो संभावनाएं हमेशा बना के चलनी है हमें, ठीक है। ये कह रहा है जो कोने पे बैठे हैं वो क्या बैठे हैं भैया, बाहर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं, ठीक है। आगे कह रहा है जबकि अन्य चार मेज की भुजा के मध्य में अंदर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं। देखो यहाँ पर जो है भुजा के मध्य में अंदर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं, जो भुजा है उसके मध्य में अंदर की ओर उन्मुख होकर बैठे हैं। समझिएगा अच्छे से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गई भैया इनकी बैठक व्यवस्था। एक है कि वर्गाकार मेज और एक कहां पर मतलब किस दिशा में मुंह करके बैठे हैं। अब बात की उनमें से प्रत्येक के पास अलग-अलग लैपटॉप जैसे S, Dell, Lenovo, Apple, Sony, Lava, Asus और एचपी है। जरूरी नहीं कि सभी जानकारी इसी क्रम में हो। अब यहां पर देखो पी उस व्यक्ति के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है जिसके पास लेनोवो है और वह भुजा के बीच में बैठा है। यहां पर देखो निश्चित जानकारी दी गई कि पी कहां पर बैठा है, भुजा के बीच में बैठा है। तो हमने देखो पी को बैठा दिया यहां, ठीक है, पी बैठ गया। अब कह रहा है पी उस व्यक्ति के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है जिसके पास लेनोवो है। अगर कि आप अगर कि आप देख सकते हो तो जिस तरफ जैसे कि आपका जो लेफ्ट एंड राइट है, ठीक है, दाहिना और बायां आप आसानी समझ सकते हो, ठीक है। हमारा इस साइड से दायां ये है, ठीक है, और बायां ये है, तो आप जिस दिशा में हो उसी को समझना, ठीक है। तो पी उस व्यक्ति के दाएं से दूसरे स्थान में बैठा है जिसके पास लेनोवो है, तो लेनोवो वाले के दाएं से दूसरा, तो देखो ये लेनोवो वाला कहाँ आ जाएगा, ये लेनोवो, लेनोवो हमने छोटा सा लिख दिया यहाँ पर, और यहाँ पर हमने एक जगह यहाँ पी बनाया और एक जगह यहाँ हमने लेनोवो लिख दिया। स्पष्ट तो दिख रहा होगा, है कि नहीं, ठीक है, ये कर दिया। अब आगे चलते हैं, आगे क्या है, वह व्यक्ति जिसके पास एचपी है वह पी के आसन में बैठा है। अब जो जिसके पास एचपी है या फिर कहें जिसके पास एचपी का लैपटॉप है वह जो है पी के आसन में बैठा है, या तो यहां बैठ सकता है या यहां बैठ सकता है, ठीक है। तो और आगे बढ़ते, जिस व्यक्ति के पास लावा है वह एचपी वाले के एचपी वाले व्यक्ति के तत्काल बाएं बैठा है, ठीक है, एचपी वाले के तत्काल बाएं बैठा है। तो ये देखो पी के आसन में कौन बैठा है, वह व्यक्ति, इसके बाद एचपी वह पी के आसन। तो एचपी को देखो एक बार हमने कहाँ बैठाया, एक बार हमने यहाँ बैठाया और एक बार हमने यहाँ बैठा दिया, बैठा दिया, ठीक है। अब कह रहा है जिस व्यक्ति के पास लावा है वह एचपी वाले व्यक्ति के तत्काल बाएं, ये देखो बाहर की ओर देख रहा है, बाहर की ओर, तो इसका जो अगर देखो जैसे अंदर की ओर देखे, यहां पर मैं बनाए दे रहा हूं, ठीक है, देखो अगर कि वो अंदर की ओर उन्मुख है तो ये कि उसका क्या होगा, दायां, सॉरी ये आपका बायां है, बायां होगा, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, दायां हो जाएगा। और अगर कि ये बाहर की ओर उन्मुख है तो फिर ये जो है आपका दिशाएँ परिवर्तित हो जाए, ये हो जाएगा आपका बायां और ये हो जाएगा आपका दायां। तो यहाँ पर यही कह रहा है कि देखो ये बाहर की ओर उन्मुख है तो देखो एचपी के बाईं ओर, या फिर कहें जिस व्यक्ति के पास लावा है बाएँ एचपी वाले व्यक्ति के तत्काल बाएँ, एचपी के वाले के तत्काल बाएँ, तो इसका बायां कौन सा होगा, ये वाला, तो ये हो गया लावा, लावा वाला यहाँ रख दिया। और यहाँ पर एचपी के तत्काल बाएँ ओर, तो ये यहाँ पर आ जाएगा आपका, ये दाहिना होगा, ये बायां हो, तो लावा आ गया पी के ऊपर, ठीक है, क्लियर इतना। आगे चलते हैं। जे और लावा रखने वाले व्यक्ति के बीच दो व्यक्ति बैठे हैं। अगला कह रहा है, आगे कह रहा है जे और लावा रखने वाले व्यक्ति के बीच दो व्यक्ति बैठे हैं। तो जे और लावा, एक तो देखो यहाँ पर जे आ सकता है, ठीक है, और एक आपका यहाँ पर जे आ सकता है, आ सकता है कि नहीं, इस वाली कंडीशन में देखें, ये देखो हमारी सेकंड स्थिति है, ये हमारी फर्स्ट है। फर्स्ट में देखें तो लावा के बीच कितने, दो व्यक्ति, तो जे हमारा यहाँ आ जाएगा, और अगर कि यहाँ से बात करें तो जे यहाँ, अभी अजम्पशन मान लेते हैं कि जे यहाँ हो सकते हैं, यहाँ हो सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आर जे के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है। अब आर जे के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है और उस व्यक्ति के विपरीत है जिसके पास एप्पल है। जो आर है जे के दाएँ से, इसका दाहिना कौन सा है, ये वाला, दे आर यहाँ बैठा है, यहाँ पर अगर कि जे लें तो यहाँ पर आर आएगा, ठीक, ठीक है, मान ले एक तरह से, रुक जाओ कंफ्यूजन हो रही है। चलो एक आकृति और बना लेते हैं, एक आकृति हम और बना लेते हैं। ये आपको एग्जाम में नहीं बनानी, ये तो आपको एग्जाम में ऐसे ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। मैं तो बस समझाने के लिए आपको एक आकृति बना रहा हूं। इसकी दो कंडीशन बन रही है ना। अब ये इसको देख लेते हैं, पहले फर्स्ट वाले को देख लेते हैं, ठीक है, फिर इसकी दो आकृति बनाएँगे, क्योंकि मुझे पता है कि फर्स्ट वाला वैसे नहीं बन रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट वाले में देखो पहले जे के दाईं ओर दूसरा कौन है, आर है। अब लावा और जे के बीच, लावा और जे और लावा रखने वाले के बीच दो व्यक्ति, तो एक व्यक्ति तो ये होगा, एक व्यक्ति ये हो गया, ठीक है। तो लावा ये जे यहाँ आ जाएगा, ठीक है, तो जे के दाएँ दूसरी ओर आर यहाँ आ जाएगा, जे के दाएँ से दूसरी ओर आर कहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, आ गया। और जे के दाएँ से दूसरी ओर आर कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, आ गया, ठीक है।
अब कह रहा है आर के विपरीत कौन बैठा है? एप्पल वाला। आर जे के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है और उस व्यक्ति के विपरीत बैठा है जिसके पास एप्पल है। और किसको दिखाता है? हमने बताया था अभी कि और पहले वाले व्यक्ति को बताता है। बताता है कि नहीं? और किसको बताता है? पहले तो। तो पहले कौन है? आर. आर जे के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है और उस व्यक्ति के विपरीत बैठा है जिसके पास एप्पल है। तो आर के विपरीत वाले के पास क्या होना चाहिए था? एप्पल। तो ये वाली स्थिति जो है हमारी क्या हो जाती है भैया? कैंसल हो जाती है। हो जाती है कि नहीं? तो आर के विपरीत वाले अगर कि आप जे यहाँ रखते, ठीक है, और जे के दाएँ से आर यहाँ आता और आर के विपरीत क्या एप्पल यहाँ भी आ सकता था, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो है आपका सही बन गया, ठीक है। ये वाली हो गई स्थिति हमारी, फर्स्ट वाली हो गई कैंसल। अब देखते सेकंड वाली में, ठीक है, सी उस व्यक्ति के तत्काल दाएँ बैठा है जिसके पास एप्पल है। किसके दाएँ बैठा है सी? उस व्यक्ति के तत्काल दाएँ बैठा है जिसके पास एप्पल, तो एप्पल वाले के तत्काल दाएँ सी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, सी आ गया यहाँ पर। जितने व्यक्ति पी और सी के बीच बैठे हैं उतने ही व्यक्ति जे और भी के बीच बैठे हैं। तो यहाँ पर देखो जितने व्यक्ति पी और सी के, तो एक व्यक्ति देखो यहाँ पर पी और सी के बीच बैठा है, यहाँ पर भी आ नहीं सकता, तो भी कहाँ आ जाएगा? एप्पल वाले की जगह पे हमारा क्या आ जाएगा भैया? भी आ जाएगा। पहली स्थिति हमारी जो है कैंसिल हो गई, यहाँ पर सेकंड स्थिति हमारी बन गई, यहाँ पर आ गया आपका भी बीच, ठीक है, जे और भी के बीच जो है उतने ही व्यक्ति बैठे हैं जितने पी और सी के बीच बैठे हैं। अगला कह रहा है जो डेल वाले व्यक्ति से दो स्थान दूर बैठा है, जो किसके लिए आता है? जो हमेशा दूसरे वाले के लिए आता है। दूसरा वाला कौन सा है भैया? भी। और भी जो है कहां पर बैठा है? डेल वाले व्यक्ति से दो स्थान दूर, यानी कि देखो एचपी का तो यहाँ नहीं आएगा, तो डेल कहां पर आ जाएगा आपका? जे की जगह पे आ जाएगा। तो डेल वाले से दो स्थान दूर कौन बैठा है भैया? भी बैठा है, ठीक है, तो भी यहाँ आ गया, ठीक है। आगे देखते हैं, या तो आर या सी के पास सोनी का लैपटॉप है, या तो आर या सी के पास, सी के पास देखो हमने यहाँ देखा लेनोवो है, लेकिन आर के पास क्या हो सकता है? सोनी हो सकता है। आर के पास क्या है? सोनी का लैपटॉप है। क्लियर इतना? अब आगे दिया है एफ ए के बाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है जिसके पास आसुस है। एस जो है, सॉरी, एफ ए के बाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है जिसके पास आसुस है। यहां पर देखो एफ ए के बाएँ से दूसरे स्थान पर, एफ ए के बाएँ से दूसरे स्थान पर, ए के बाएँ से दूसरे स्थान पर, तो देखो यहाँ पर ए यहाँ आ जाए, ए के बाएँ से, तो बाएँ इसका इस साइड होगा, तो ए के बाएँ से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है? एफ बैठा है। और जिसके पास आसुस है, तो किसके पास आसुस है? ए के पास। ये जो जिसके या जो दूसरे व्यक्ति को हमेशा दिखाता है, तो एफ ए के बाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा है जिसके पास आसुस है, तो एफ ए के पास क्या है? आसुस का लैपटॉप है, ठीक है, ए के पास आसुस का लैपटॉप हो गया। अब बचा पी, तो यहाँ पर कौन सा लैपटॉप बचा हुआ है भैया आपका? एस का।
एस का लैपटॉप बचा है। एच पी किसके पास है? जे हो गया, ए हो गया, आर हो गया, सी हो गया, बी हो गया, एफ हो गया, तो बचा कौन सा भैया? टी। तो टी के पास कौन सा हो गया? एच पी का लैपटॉप। कोई डाउट हो तो आप लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में कि द्वारा बता दो सर, अगर कि द्वारा जानना है आपको तो कमेंट में लिख दो। फिर अगली पजल पर जो है रुक करते हैं या फिर अगली पजल को देखते हैं। और ये सेशन अच्छा लगे और हमारा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगे बच्चों तो लाइक जरूर कर देगा सेशन को। Like and subscribe our channel Vision Agri Academy. Puzzle सब करवाने वाले हैं, एक पजल नहीं छोड़ने वाले, ठीक है। हर तरीके की आपको पजल करवाएंगे, बस मिक्सचर में करवाएंगे, ठीक है। किसमें करवाएंगे बच्चों? मिक्सचर में कराएंगे। लिख दो कमेंट बॉक्स में कोई डाउट है तो, एनी डाउट। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पजल पर, अगली पजल की बात करते हैं। सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करते जाइएगा, ठीक है। अगली पजल की बात करें तो अगली पजल है आपकी सेकंड वाली। पहली पजल आपको समझ आई हो, होप सो समझ आई हो, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, घर से आप जो है पजल को उसको करना, दोबारा से प्रैक्टिस करना उसको, ठीक है। अगली पजल है दूसरे नंबर वाली पजल, पहली हो गई, अब है दूसरी वाली। यहां पर दिया गया है सोमवार से रविवार तक एक स्कूल में सात अलग-अलग प्रतियोगिताएं, जैसे आपका भाषण, नृत्य, गायन, कराटे, अबेकस, ड्राइंग और कविता का आयोजन किया गया। प्रत्येक दिन केवल एक प्रतियोगिता आयोजित की गई थी। यहाँ पर इतना लैंग्वेज लिखा हुआ है। अब यहाँ पर लिखा है भाषण प्रतियोगिता के बाद तीन से अधिक प्रतियोगिताएं आयोजित की गई। तो यहाँ पर पहले तो हम क्या लिखेंगे, सोमवार से रविवार तक, ठीक है। यहाँ पर हमें क्या लिखना है, सोमवार से रविवार। तो सोमवार पहला देखो, सोमवार मंडे, फिर ट्यूसडे आता है, शॉर्ट शॉर्ट में लिख लो, वेडनेसडे या फिर कहें बुधवार आता है, ठीक है। थर्सडे गुरुवार, इतना तो इंग्लिश आती है यार आप लोगों को। फ्राइडे आता है, फिर, फिर आता है आपका क्या, सैटरडे, फिर आता है क्या भैया, संडे, ठीक है। इसको बढ़िया से टेबल बना लेंगे हम इस तरीके से। इसमें भी हम दो से तीन कंडीशन बना के चलेंगे, ठीक है। दो से तीन कंडीशन यहाँ पर। इंग्लिश में क्वेश्चन नहीं है क्या कार्तिक गढ़ भैया, इंग्लिश में नहीं है हमारे पास क्वेश्चन, ठीक है। इंग्लिश में भी जल्दी ही सेशन लाएंगे। अभी हिंदी वाले बच्चों की डिमांड थी कि सर पजल करा दो। चलो कल से सेशन एक बार फिर से बता दो सर। चलो इस वाली पजल को देखो, उसको हम जो है एक बार आप सॉल्व करना, ठीक है, फिर आपको बताएंगे उसको। आप धीरे देखो, एक बार में समझ नहीं आने वाली, ये पजल्स हैं, ठीक है।
अगली वाली देखते हैं फिर उस पर चलते हैं, ठीक है। इसको देख लेते हैं पहले, कहाँ पर डाउट है ये लिख दो आप रानी जी, आपको कहीं पर डाउट है तो वो लिख दीजिए कि सर ये समझ नहीं आया, तो मैं वो आपको बता दूंगा। देखो यहाँ पर ये हमारी लाइन क्या है ना, इस पे लाइनिंग बनाना थोड़ा सा, पेन से लाइन बनाना थोड़ा सा कठिन लगता है ना। ये देखो टेढ़ी हो गई है, चलो कोई बात नहीं, थोड़ा सा टेढ़ी चलती है, ठीक है। ये हमने बना ली थोड़ी सी टेबल, ऐसे ही आपको एग्जाम में बनाना है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. अब क्या कह रहा है यहाँ से, यहाँ से हमारी पजल स्टार्ट हुई। पहले जो है इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं कि ये ये हमारा मतलब जैसे क्या कहा गया सोमवार से रविवार तक स्कूल में सात अलग अलग प्रतियोगिताएं आयोजित है। तो भैया सोमवार से हमें मंगल ये कहें सोमवार से रविवार तक का हमें एक चार्ट बनाना पड़ेगा कि नहीं बनाना पड़ेगा? बनाना पड़ेगा, बिल्कुल बनाना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो हमने एक चार्ट बना लिया नॉर्मली सा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ है भाषण प्रतियोगिता के बाद तीन से अधिक प्रतियोगिताएं आयोजित आयोजित की गई हैं। तो आप बताओ कि तीन से अधिक प्रतियोगिताएं किसके अधिक मतलब कि आयोजित किस, किसके बाद की गई है? भाषण प्रतियोगिता के बाद। तो यहाँ पर जो है एक नीचे से देखेंगे एक दो तीन और एक चार, तीन से अधिक कह रहा है, तीन नहीं कहा ना, तीन से अधिक। तो हम भाषण प्रतियोगिता एक यहां लिखेंगे, ठीक है। एक हमने यहां पर लिखा क्योंकि ऊपर तीन से अधिक है ना, चार भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है, पांच, ठीक है। एक भाषण प्रतियोगिता यहां लिखेंगे। यहां पर हमारे तीन जो है संभावनाएं या पॉसिबिलिटी बन रही हैं, ठीक है। यहां पर कह रहा है अगला, भाषण और ड्राइंग प्रतियोगिताओं के बीच केवल दो प्रतियोगिताएं आयोजित की गई। तो यहाँ पर देखो ऊपर तो बनेंगे नहीं, तो यहाँ पर एक और दो, तो भाषण प्रतियोगिता और ड्राइंग प्रतियोगिता के बीच कितनी, दो प्रतियोगिताएं आयोजित की गई, ठीक है। समझ आ रहा है ना। तो यहाँ पर भी हम दो बना लेंगे, दो कॉलम छोड़कर क्या कर लेंगे, ड्राइंग, या फिर कहें थर्सडे और फ्राइडे छोड़कर ड्राइंग लिख लिया। यहाँ पर भी ऐसे ही हम इसमें ड्राइंग लिख लेंगे। इससे थोड़ा सा मतलब कि अ-, अभी तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं समझा रहा हूँ इसलिए आपको जो है क्लास में टाइम लगेगा, लेकिन अगर कि मुझे ये पजल जो है अपने मतलब कि रफ या फिर एक है हमें टेक्स्ट बुक में लगानी होती या टेस्ट में लगानी होती तो ये मेरी फास्ट हो जाती, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिख ली। अगली मतलब कि जो जानकारी मिलती जाए पजल में वो लिखते जाओ, ठीक है, जो जानकारी मिलती जा रही है उसको लिखते जाओ। आगे लिखा हुआ है ड्राइंग प्रतियोगिता से पहले आयोजित प्रतियोगिताओं की संख्या नृत्य प्रतियोगिता के बाद आयोजित प्रतियोगिताओं की संख्या से एक कम है, यानी कि जो नृत्य प्रतियोगिता के बाद प्रतियोगिताएं आयोजित हुई उससे एक कम है, किससे, ड्राइंग प्रतियोगिता से पहले आयोजित की गई संख्या, ठीक है।
नृत्य प्रतियोगिता के बाद आयोजित की गई प्रतियोगिता की संख्या से एक कम है। अगर कि मतलब कि नृत्य प्रतियोगिता के बाद पाँच की गई हैं तो आपकी ड्राइंग के पहले कितनी? चार की गई होंगी। तो यहाँ पर देखो एक, दो, तीन, चार और पाँच। यहाँ पर अगर कि पाँच की गई तो जो आपकी नृत्य प्रतियोगिता के बाद कितनी हो गई होंगी? छह की गई होंगी। तो देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, तो आपकी नृत्य प्रतियोगिता सबसे ऊपर आ जाएगी। ठीक है, अब देखो ड्राइंग के ऊपर कितनी, यहाँ पर कह रहा है कि ड्राइंग प्रतियोगिता से पहले जो आयोजित की गई है वो कितने, नृत्य प्रतियोगिता से एक कम है, नृत्य प्रतियोगिता से कितना एक कम है। तो ये देखो एक, दो, तीन, चार, तो ऊपर से नीचे से गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो देखो यहाँ पर भाषण आ रहा है तो ये तो हमारा कैंसिल हो जाएगा, ये वाला जो है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर देखो एक, दो, तीन, इससे पहले तीन की गई, ड्राइंग से पहले कितनी गई, तीन की गई है, तो आपकी नृत्य के बाद कितनी, चार चाहिए, तो एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, तो नृत्य कहाँ आ जाएगा, नृत्य आपका यहाँ आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है इतना। अगला लिखा हुआ है कविता और कराटे प्रतियोगिताओं के बीच केवल एक प्रतियोगिता आयोजित की गई थी। जो आपकी कविता है और कराटा कराटे हैं उनके प्रतियोगिता के बीच केवल एक प्रतियोगिता जो है आयोजित की गई थी। क्रमागत दिनों में अबेकस और कराटे प्रतियोगिताएँ आयोजित की गई थी और गायन और भाषण प्रतियोगिता क्रमागत दिनों में आयोजित नहीं की गई है। तो गायन और भाषण जो है क्रमागत दिनों में आयोजित नहीं की गई है। तो यहाँ पर देखो क्या कह रहा है, कविता और कराटे प्रतियोगिता के बीच केवल एक प्रतियोगिता आयोजित की गई। तो यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर भी हम कराटे और क्या कर रख सकते हैं, आपका कराटे और कविता रख सकते हैं। कराटे और कविता के बीच एक प्रतियोगिता ड्राइंग, ठीक है, रख सकते हैं, लेकिन यहाँ नहीं रखेंगे। क्यों नहीं रखेंगे कि अगर कि आप यहाँ पर कराटे और क्या रख दोगे, कविता रख दोगे, तो यहाँ पर आपका अबेकस आ जाएगा। अबेकस के फिर भाषण से क्रमागत क्या हो जाएगा आपका, गायन। गायन और भाषण प्रतियोगिता जो है क्रमागत दिनों में नहीं की गई है, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, नहीं की गई है। तो अब यहाँ पर हम क्या रखेंगे, कविता यहाँ रख दिया हमने और कराटे यहाँ पर रख दिए हमने, ठीक है। और कह रहा है कि कराटे और अबेकस प्रतियोगिता क्रमागत दिनों में की गई है, तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, अबेकस कर दिया, ठीक है, अबेकस कर दिया। अब देखो भाषण और जो आपकी कह रहा है गायन और भाषण प्रतियोगिता क्रमागत दिनों में आयोजित नहीं की गई है, तो यहाँ पर आपकी क्या आ जाएगी, भाषण आ जाएगी। और ये हो गई आपकी पजल सॉल्व। देखो ये हो गई आपकी डे बेस्ड पजल थी, किस पे आधारित थी, दिन पर आधारित पजल थी। क्लियर है, यस नो लिख दो। क्लियर हो गया है तो यस लिख दो, नहीं हुआ है तो नो लिख दो। क्लियर है तो यस लिखो, नहीं हुआ है क्लियर तो नो लिखो।
आगे बढ़े, क्लियर हो गया है ना? यस लिखो यार, यस नो लिखा करो। जब तक आप लोग यस नो नहीं लिखोगे हमें कैसे पता चलेगा कि आपको समझ आ गया है कि नहीं। चलिए अगली पजल पर रुख करते हैं, अगली पजल को देखते हैं। अगली पजल है पजल नंबर थ्री। आज जो है टोटल पांच पजल आपको जो है सॉल्व कराने वाले हैं। हमारी है तीसरे नंबर की ये पजल, थर्ड नंबर की वाली ये पजल है, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है सात व्यक्ति C D E F G H और आई एक सात मंजिला इमारत में रहते हैं, जहां सबसे निचली मंजिल को संख्या एक और उसके तत्काल ऊपर की मंजिल को दो और इसी तरह आगे भी प्रत्येक व्यक्ति के अलग-अलग गुण हैं, जैसे देखभाल करने वाला, विश्वसनीय, बहादुर, निर्णायक, विनम्र, प्रेरणादायक और श्रोता। जरूरी नहीं कि सभी जानकारी इसी क्रम में हो। कोई भी दो व्यक्ति एक ही मंजिल पर नहीं रहते हैं। ये हो गई देखो हमारी नॉर्मल इंट्रोडक्शन की कहानी, ठीक है। नृत्य हो गया भैया, नृत्य। यहाँ पर देखो बैक चलते हैं। सर संडे में क्या गायन होगा? नहीं हो सकता ना, देखो सो अरे sorry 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 बहुत यहाँ पर हाँ गायन होगा, गायन, सॉरी सॉरी सॉरी, ये आपका गायन हो जाएगा, ठीक है, गायन हो जाएगा। यहाँ पर गलती हो गई हमसे, यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, गायन हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते, क्योंकि कह रहा है ना कि गायन और भाषण प्रतियोगिता क्रमागत दिनों में नहीं होते, तो यहाँ पर मैंने भाषण समझ के कंफ्यूजन में भाषण लिख दिया, यहाँ पर गायन होगा, ठीक है, संडे में गायन होगा, ठीक। आगे चलते हैं, अगली पजल लिखी हुई है, हमने इसे पढ़ लिया। कह रहा है सबसे निचली मंजिल कौन सी है, संख्या क्या है, एक है, तो हमने प-, सबसे पहले लिख दिया one two three four five six seven. इस तरीके से हमें जो है एग्जाम में भी सेम इस तरह से करना है कि सात व्यक्ति है तो हमें सात मंजिलें हैं। पहली मंजिल निचली वाली मंजिल कौन सी है, एक, और ऊपर उससे ऊपर वाली दो, दो नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो है इस तरह से थोड़ा सा लाइनिंग कर लेंगे, टेबल टाइप में इसको बना लेंगे ताकि हमें आसानी से समझ आ सके। इसको टेबल के फॉर्मेट में हम कन्वर्ट कर लेंगे।
Neha ji you are right, वो मेरे से गलती हो गई थी, मैंने देखा नहीं, गायन लिख, भाषण लिख दिया, गायन था वहां, ठीक है। यहां पर देखो, अब हमने देखो मंजिलें बना ली या एक कहे कि बिल्डिंग्स बना ली, ठीक है। अभी तक तो थी हमारी मतलब कि इंस्ट्रक्शन, पहले क्या दिए जाते हैं, इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं, उसके बाद क्या दी जाती है, पजल दी होती है। तो इंस्ट्रक्शन पढ़ना पहले जरूरी है, अगर कि आप इंस्ट्रक्शन नहीं पढ़ोगे तो पजल नहीं कर पाओगे। पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ना है, उसके बाद पजल पर आना है, ठीक है। यहाँ पर हमने एक कॉलम बना लिया, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है आई एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है। आई क्या रहता है, कहां पर रहता है, एक सम संख्या वाली मंजिल। तो सम संख्या वाली मंजिल एक तो देखो ये हो गई, दो नंबर आई यहां लगा दिया, ठीक है। एक इसमें हम कुछ क्या बनाएंगे, अजम्पशन या फिर कुछ संभावनाएं बनाएंगे। एक आई हमने यहां रख दिया, ठीक है, और एक आई हमने सिक्स नंबर पर रख दिया। कह रहा है सम संख्या पर है, ठीक है, आई एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है, ठीक, क्लियर इतना। आगे लिखा हुआ है विश्वसनीय व्यक्ति आई के तत्काल ऊपर रहता है। आई के तत्काल ऊपर कौन सा व्यक्ति रहता है, जो विश्वसनीय है। तो आई के तत्काल ऊपर हमने क्या लिख लिया भैया, विश्वसनीय लिख लिया, ठीक है, विश्वसनीय। थोड़ा सा समझ लेना क्या है कि हमारी हैंडराइटिंग थोड़ी सी ऐसे ही है। विश्वसनीय, आई के ऊपर कौन हो गया भैया हमारा, विश्वसनीय। एक तरह से हिंट के लिए समझ सकते हैं विश्वसनीय, ठीक है। आई के ऊपर क्या कह दिया हमने, विश्वसनीय लगा दिया। अब कह रहा है डी और विश्वसनीय व्यक्ति के बीच केवल दो व्यक्ति रहते हैं। डी और विश्वसनीय व्यक्ति के बीच कितने, दो व्यक्ति रहते हैं। तो यहां पर देखो नीचे तो रह नहीं सकते, फर्स्ट वाली रूम है, ये हमारी फर्स्ट हो गया, ये हमारा सेकंड अजम्पशन हो गया, ये हमारा सॉरी सेकंड, ये हमारा थर्ड हो गया, ठीक है, ये थर्ड हो गया, ठीक। तो फर्स्ट रो में देखो, फर्स्ट वाले में देखो तो यहां पर विश्वसनीय के और डी के बीच कितनी मंजिल है, दो व्यक्ति रहते हैं। तो यहां पर देखो एक और दो, डी आ गया छठवीं मंजिल पर। यहां पर देखो ऊपर तो दो रह नहीं सकते, तो हम डी को कहां रख देंगे, नीचे, एक दो। और यहां पर भी ऊपर नहीं रह सकते तो डी हमारे कहां आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा चौथी मंजिल पर, ठीक है। आगे देखते हैं, डी के नीचे मंजिलों की संख्या प्रेरणादायक व्यक्ति के ऊपर मंजिलों की संख्या से एक कम है। डी के नीचे मंजिलों की संख्या प्रेरणादायक व्यक्ति के ऊपर मंजिलों की संख्या से कितना कम है, एक कम है। तो डी के नीचे कितनी कम है, एक कम है प्रेरणादायक से ऊपर मंजिलों में। तो यहां पर देखो एक दो तीन चार पांच, पांच है, तो या जो प्रेरणादायक है उसके ऊपर कितनी होंगी, छह मंजिलें होंगी। तो प्रेरणादायक हमारा फर्स्ट वाले में कहाँ आ जाएगा, प्रेरणा दायक हमारा सबसे नीचे आ जाएगा, क्योंकि छह ऊपर चाहिए ना इसके लिए। अगर ये पाँच जो है डी से नीचे है या फिर कहें पाँच डी से नीचे है तो छह कितने चाहिए, प्रेरणादायक से ऊपर चाहिए, ठीक है। ऐसे ही इसमें देखें डी से नीचे एक है तो यहाँ पर प्रेरणादायक के ऊपर कितने होंगे, दो होंगे। यहाँ तो दो देखो भरनी पड़े क्योंकि यहाँ विश्वसनीय है, तो ये वाली कंडीशन होगी हमारी क्या, कैंसल, ठीक है। ये होगी हमारी क्या हो गई, कैंसल हो गई। अब देखो अगली थर्ड वाली रो में देखो डी के नीचे एक दो तीन है, ठीक है। तो प्रेरणादायक के ऊपर कितने होना चाहिए, चार मंजिल है, तो एक दो तीन चार, तो प्रेरणादायक हमारा कहाँ आया, यहाँ आ जाएगा, प्रेरणादायक यहाँ आ गया, ठीक है, प्रेरणादायक यहाँ आ गया इस वाले में। आगे देखते हैं, कह रहा है एच और प्रेरणादायक व्यक्ति के बीच केवल तीन व्यक्ति रहते हैं। एच और प्रेरणादायक व्यक्ति के बीच कितने, तीन व्यक्ति रहते हैं, तो एक दो तीन, एक दो तीन, तो एच कहाँ आ जाएगा हमारा, यहाँ आ जाएगा। इस वाले में देखते हैं तो एक दो तीन, तो एच सबसे ऊपर आ गया, विश्वसनीय है, ठीक है। लास्ट में देखना कौन सा वाला सही होता है, बीच वाला तो हमारा क्रॉस हो गया क्योंकि इसमें ये गलत हो गया था, मतलब कि इसमें जो है हमारा डाटा नहीं हो रहा था। फिर आगे चलते हैं, बहादुर व्यक्ति एफ से तीन मंजिल नीचे रहता है, ठीक है। जो बहादुर व्यक्ति है एफ से तीन मंजिल नीचे रहता है। देखो यहाँ पर इसमें देखो इस वाली पजल में एफ अगर कि हम यहाँ रखें तो एफ से तीन मंजिल नीचे एक दो तीन, यहाँ तो प्रेरणादायक है तो नहीं फिट होगा, नहीं होगा ना फिट। तो एफ को हम रखते हैं सबसे ऊपर, एफ को यहाँ रख दिया, एफ यहाँ रख दिया, और एफ से तीन मंजिल नीचे तीसरी मंजिल, तीन मंजिल नीचे कहे ना तो तीसरी मंजिल होती है, तो एक दो तीन, तीसरी मंजिल कौन सी आपका, कौन बैठा है भैया, बहादुर व्यक्ति, बहादुर। ऐसे ही इसमें देखेंगे तो एफ हम यहाँ रखेंगे, एफ से एक दो तीन, तो यहाँ पर आ गया आपका बहादुर, क्योंकि अगर कि इससे नीचे डी की जगह आ रही थी, डी के नीचे तो हमारा बहादुर यहाँ आता, ठीक है, तो नहीं आ पा रहा था, ठीक है। आगे लिखा हुआ या तो जी या एच एक बहादुर व्यक्ति है, ठीक है, या तो जी या एच एक बहादुर व्यक्ति है, तो देखो एच के नीचे तो यहाँ पर आएगा तो जी यहाँ पर बहादुर व्यक्ति हो जाएगा, एच यहाँ पर देखो विश्वसनीय इस वाले में, तो जी यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका भैया, बहादुर व्यक्ति आ जाएगा। क्लियर बच्चों, इतना क्लियर हो गया तो यस नो लिख दो। जी अगला आगे लिखा हुआ है जी और निर्णायक व्यक्ति के बीच केवल दो व्यक्ति रहते हैं। जी और निर्णायक व्यक्ति के बीच कितने व्यक्ति रहते हैं, दो व्यक्ति। तो देखो यहाँ पर तो दो व्यक्ति किसके, प्रेरणादायक और जी के बीच हैं, और यहाँ पर ऊपर आ जाए कहाँ पर निर्णायक कहाँ पर आ जाए, दो व्यक्ति, यानी निर्णायक हमारा आ गया यहाँ पर, निर्णायक, निर्णायक एफ बन गए यहाँ पर। जी और निर्णायक के बीच दो व्यक्ति, एक और दो, तो यहाँ पर निर्णायक कौन, एफ हो जाएगा, निर्णायक, ठीक है। क्लियर इतना।
निर्णायक, इसे समझते जाना, ठीक, क्लियर हो गया इतना। यहाँ पे देखो आगे लिखा हुआ है ना तो आई और ना ही डी एक विनम्र व्यक्ति है, ना तो आई और ना ही डी। देखो ना तो ये डी और ना ही आई एक विनम्र व्यक्ति है, तो बचा कौन आपका? एच। बचा कौन? एच। तो एच कैसा है भैया? एक विनम्र व्यक्ति है। ना तो आई ना ही डी एक विनम्र व्यक्ति है, तो यहाँ पर बचा कौन आपका? एच। तो एच क्या है? विनम्र व्यक्ति। यहाँ पर देखो ना तो आई ना ही डी, तो विनम्र व्यक्ति यहाँ पर कोई नहीं है, तो यहाँ पर हम क्या कर दें? विनम्र लिख देंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे लिखा हुआ है सी श्रोता के तत्काल ऊपर रहता है। आगे जो है लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? सी श्रोता के तत्काल ऊपर रहता है। श्रोता के तत्काल ऊपर सी, यहाँ पर देखो कहीं सी आ सकता है श्रोता के ऊपर? नहीं आ सकता। तो ये वाली दो से थर्ड वाली हो गई कैंसल, सी आ जाएगा यहाँ, श्रोता आ जाएगा यहाँ। श्रोता के तत्काल ऊपर कौन आ गया? सी हो गया। तत्काल कह रहा है मतलब कि तुरंत ऊपर, तत्काल ऊपर कौन रहता है? सी रहता है, ठीक है। तो सी आ गया आपका यहाँ। अब बचा देखो नंबर में कौन सा बचा है? सी हो गया हमारा, डी हो गया, ई हो गया, ई बचा है, ठीक है। तो ई हो गया हमारा प्रेरणादायक, और बचा कौन सा है यहाँ पर? देखो देखभाल करने वाला, तो डी हो गया हमारा देखभाल करने वाला, करने वाला। कोई डाउट? क्लियर है? ये हो गई हमारी पजल सॉल्व, यानी कि फर्स्ट कंडीशन हमारी हो गई फॉलो। इस पर बेस जो है क्वेश्चन आते हैं। देखो क्वेश्चन तब आप तभी कर पाओगे जब ये डाटा सॉल्व कर पाओगे। क्वेश्चन तो आंसर, क्वेश्चन आंसर करना जो है बिल्कुल इजी है, मतलब कि बहुत ही सरल है, लेकिन सबसे मेन काम है आपका पजल को सॉल्व करना। अगर कि आपने पजल सॉल्व कर ली तो आपने जो है हंड्रेड एक है नाइन्टी परसेंट काम कर लिया है, बचा दस परसेंट, यानी कि क्वेश्चन को इसमें से पढ़ना है और सीधा टिक करना है आंसर। तो क्वेश्चन हम इसलिए नहीं करा रहे हैं, सीधा यहाँ पर आपकी पजल सॉल्व करा रहे हैं, ठीक है। क्लियर? यस नो लिख दो यार, चार लोग जुड़े हुए हैं फिर भी यस नो नहीं लिख रहे हो। वीडियो को थम देते जाओ और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो वीडियो को। VISION AGRI ACADEMY पर ये पहली क्लास है पजल की। आगे चलते हैं अगली पजल पर। नेक्स्ट, अगली पजल है, ये थोड़ी सी हार्ड है, ठीक है, ये थोड़ी सी क्या है, हार्ड है। इसको हम बहुत ही जो है ध्यान से करेंगे इस पजल को, या फिर कहें थोड़ा सा तर्क लगा के, या फिर ये कहें ज्यादा से ज्यादा दिमाग लगा के इसे करेंगे।
लिखा हुआ है, पहले क्या पढ़ना है हमें, इंस्ट्रक्शन पढ़ना है, उसके बाद क्या करना है, पजल। देखो यहाँ पर एक पैराग्राफ, पहला पैराग्राफ जो होगा हमेशा इंस्ट्रक्शन का होगा, या फिर जो आपकी जरूरी सूचनाएँ होंगी वो दी होंगी। फिर आपका जो दूसरा पैराग्राफ होगा वो हमेशा पजल का रहता है, ठीक है। लिखा हुआ है आठ व्यक्ति A B C D E F G और एच एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र की तरफ मुख करके बैठे हैं, लेकिन आवश्यक नहीं कि समान क्रम में हो। उनमें से प्रत्येक विभिन्न प्रकार के जूते पसंद करता है, अर्थात जो है Adidas, Reebok, Puma, Woodland, Red Chief और बाटा और वांस और यूसीबी, ठीक है। ये आपने पढ़ लिया, ठीक है। अब जो है हमने पहले क्या, क्या बनाना है, एक वृत्ताकार मेज, या फिर एक कहें एक हमें बनाना है सर्कल। एक नहीं दो बनाने हैं हमें। दो कितनी संभावनाएँ लेके चलनी है, दो संभावनाएँ हमेशा लेके चलनी है। दो संभावनाएँ हमने यहाँ पर बना ली। चलो इसको एक और सर्कल को हम नीचे बना ले रहे हैं, एक सर्कल हमने बना लिया ये। अब आठ व्यक्ति बैठा लें तो आठ हमें जो है स्थान भी बनाने पड़ेंगे। एक दो तीन चार पाँच छह सात और एक आठ। एक दो तीन चार पाँच छह सात और एक हो गया आपका आठ। आठ स्थान हो गए। अब जो है जो उसने कहा था कि जो आपके जो मेज के चारों ओर केंद्र की तरफ, ये सारे के सारे मुख की, कहाँ किए हुए, केंद्र की तरफ किए हुए, मतलब कि अंदर की ओर उन्मुख है। तो इनका जो है दायां वाला ये होगा और बायां वाला भाग ये वाला होगा, दायां ये वाला, बायां ये वाला। ये बस समझने के लिए मैंने बता दिया है, ठीक है, इसको याद रखना। इरेज कर दे रहे हैं क्योंकि जहां पर डिटेल भरेंगे तो फिर जगह नहीं बचेगी ना। देखो यहां पर लिखा है ए यूसीबी पसंद करने वाले व्यक्ति के दाएं तीसरे स्थान पर बैठा है। मान लो यूसीबी, हमने देखो इंग्लिश में लिख दिया यहाँ पर, देखो इतना समझ जाते हो आप। यूसीबी पसंद करने वाले व्यक्ति के दाएं से तीसरे स्थान, तो इसका दाएं क्या होगा, इस साइड हो गया, तो पहला दूसरा तीसरा, तो ये हो गया भैया यहां। आगे लिखा हुआ है यूसीबी पसंद करने वाले व्यक्ति और एच के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हैं। देखो यहाँ पर यूसीबी और एच के भी दो व्यक्ति, देखो यहाँ पर एक दो, यहाँ तो देखो एच नहीं आ सकता क्योंकि दो व्यक्ति ए और यूसीबी के बीच बैठे हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका एच। सेम कंडीशन हम यहाँ पर लिख लेंगे यूसीबी ए और आपका एच यहाँ आ गया, ठीक, क्लियर है।
इतना हमारा क्लियर हो गया। आगे लिखा हुआ है रेड चीफ और रीबोक पसंद करने वाले व्यक्ति एक दूसरे के निकटतम पड़ोसी, मतलब कि एक दूसरे के निकटतम का मतलब यानी कि साथ साथ बैठे हैं, मतलब एक दूसरे के निकटतम पड़ोसी है। ना तो ए ना ही एच, ठीक है, रेड चीफ या रीबोक पसंद करता है, इनमें ना तो ए पसंद करता है ना ही एच जो है रेड चीफ या रीबोक पसंद करता है। क्लियर इतना इतना क्लियर हो गया, ठीक है। आगे लिखा हुआ है रीबॉक पसंद करने वाला व्यक्ति यूसीबी पसंद करने वाले व्यक्ति का निकटतम पड़ोसी है। तो भैया एक तो देखो जो रीबॉक पसंद करता है वो कहाँ, किसका जो है निकटतम पड़ोसी है, यूसीबी का। तो रीबॉक हमने एक देखो इस साइड लिख दिया, यूसीबी के बगल में रीबॉक, एक हमने कहाँ पर लिख दिया, इस साइड लिख दिया, ठीक है, क्योंकि जो रीबॉक पसंद करने वाला है वो किसका निकटतम पड़ोसी है, यूसीबी का निकटतम पड़ोसी है। यहां पर हमने दो कंडीशन बनाई है, फर्स्ट कंडीशन, एक आपकी ये है सेकंड कंडीशन, ठीक है, सेकंड, ठीक, इतना कर लिया। अब यहां पर देखो पहले लिखा था रेड चीफ और रीबॉक पसंद करने वाले व्यक्ति एक दूसरे के निकटतम पड़ोसी हैं, तो यहां पर हम क्या लिख लेंगे, रेड सॉरी रीबॉक यहां आप आ गया, आपका रेड चीफ यहां आ जाएगा, रेड चीफ कहां आ जाएगा, यहां आ जाएगा, क्योंकि एक दूसरे के पड़ोसी है ना ये लोग, तो ये रेड चीफ और रीबॉक पड़ोसी हो गए, तो यहां इस वाली कंडीशन में रेड चीफ यहां पर आ जाएगा, रेड चीफ यहां का कहां आ गया, यहां पर आ गया, ठीक, क्लियर इतना। आगे पढ़ते हैं, आगे लिखा हुआ है एडिडास पसंद करने वाला व्यक्ति ई के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। जो एडिडास पसंद करता है वह जो है ई के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, ठीक है। यहां पर जो है जस्ट मिनट रुकिएगा क्योंकि थोड़ा सा पजल में गड़बड़ हो गई है, आ, एक मिनट रुक जाइए बस, एक मिनट, जस्ट मिनट, एक मिनट। क्या है बच्चों कि वो थोड़ा सा मैंने टाइप किया है ना इसे, तो वो थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है एडिडास पसंद करने वाले ई के बाएं से दूसरे स्थान पर, ई और एच एक निकटतम पड़ोसी है। यहाँ पर जो है आप लिख लीजिएगा ई व एच, ई एच सॉरी यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ई एच का एक निकटतम पड़ोसी नहीं है, मतलब कि यहाँ पर कह सकते हैं, यहाँ पर जो है लिखा हुआ है ई कॉमा एच, ठीक है, ई एच का एक निकटतम पड़ोसी नहीं है। इसको सुधार कर लेना थोड़ा सा, अगर कि स्क्रीनशॉट ले रहे हो तो अभी लो, ई ए यहाँ पर रुको मैं लिख लेता हूँ थोड़ा सा, E comma H, E H का निकटतम पड़ोसी नहीं है। जो आपका ई है एच का निकटतम पड़ोसी है। एडिडास पसंद करने वाला व्यक्ति ई के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है और ई एच का निकटतम पड़ोसी नहीं है। तो देखो ई को ना तो हम यहाँ रख सकते हैं और ना ही यहाँ रख सकते हैं। तो ई को हम देखो एक तो यहाँ रख सकते हैं, ठीक है, ई यहाँ रख सकते हैं। ई के जो लिखा हुआ है एडिडास पसंद करने वाला व्यक्ति ई के बाएं से दूसरे स्थान पर, तो ई के बाएं से दूसरा स्थान कौन सा है, एच। तो एच क्या पसंद करता है, एडिडास पसंद करता है, ठीक है, एडिडास पसंद करता है, ठीक। और यहाँ पर देखें तो ना तो हम ई को यहाँ रख, सॉरी, ना तो हम जो आपका ई है यहाँ रख सकते हैं, ठीक है, और ना ही यहाँ रख सकते हैं। तो इसमें जो है यहाँ पर देखो फॉलो नहीं होगा, क्योंकि अगर ये आप ई यहाँ रखते हो तो दूसरे स्थान पर जो आपका एडिडास यहाँ नहीं आ पाएगा, और अगर कि हम ई यहाँ रखते हैं तो एच जो है हमारा एडिडास जो है, एडिडास कौन पहनता है आपका, एच हो जाएगा, ठीक, एच जो है एडिडास आ जाएगा। ई यहाँ पर रीबॉक आ गया, एच आपका एडिडास आ गया। आगे चलते हैं, आगे लिखा हुआ है एडिडास पसंद करने वाला व्यक्ति बाटा पसंद करने वाले व्यक्ति और डी दोनों का निकटतम पड़ोसी है। जो एडिडास पसंद करता है वो किसका, बाटा पसंद करने वाले, ठीक है, किसका, बाटा पसंद करने वाले। यहाँ पर हमने लिखा, पहले देखो जो पहले लिखा है उसको पहले, क्योंकि हमेशा जो है पजल सॉल्व करना इस फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, बाटा, इंग्लिश में लिख रहे हैं तो इंग्लिश में ही लिख देते हैं बाटा, ठीक है। बाटा और डी का निकटतम पड़ोसी है कौन, एडिडास पसंद करने वाला। यहाँ पर भी देखेंगे अपन तो यहाँ पर देखो बाटा और डी तो नहीं आ पाएगा, डी अपन चलो यहाँ लिख देते हैं, बाटा यहाँ लिख देते हैं, ठीक, ये हो गया, ठीक। आगे चलते हैं, बांस पसंद करने वाला व्यक्ति बी के दाएं से तीसरे स्थान पर, बांस पसंद करने वाला व्यक्ति बी के दाएं से तीसरे स्थान पर, तो देखो बी के दाएं से तीसरे स्थान पर यहाँ तो बांस आएगा नहीं, यहाँ पर हम बी रखें तो यहाँ पर भी नहीं आएगा, तो हम बी रखते हैं यहाँ पर, बी के दाएं से तीसरे स्थान पर पहला दूसरा तीसरा, तो डी हमारा क्या पसंद करता है भैया, बांस पसंद करता है, ठीक है, बांस के जो जूते हैं वो पसंद करता है आपका डी, ठीक है। आगे लिखा हुआ है रेड चीफ पसंद नहीं करता, बी यहाँ पर जो है लिखा हुआ है, एक मिनट मैं देख लूं थोड़ा, बी, हाँ जी यहाँ पर लिखा हुआ है बी जो है रेड चीफ पसंद नहीं करता, यहाँ पर बी लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है पजल में बी, मैं बुक रखे हूँ जिससे मैंने ये लिए है पजल, ठीक है, टाइप किए ना थोड़ा सा इसमें वो फॉन्ट चेंज हो गया, ठीक है। बीज रेड चीफ पसंद नहीं करता, तो यहाँ पर देखो रेड चीफ यहाँ तो हम रख नहीं सकते, तो बी हमें रखना पड़ेगा रीबॉक की जगह पे, तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर हो जाता है, यहाँ पर सही हो जाएगा, तो बी जो है रीबॉक हो जाएगा, बी रेड चीफ पसंद है। आगे लिखा हुआ है यहाँ पर गड़बड़ ही गड़बड़ है, ए लिखा हुआ है ए, यहाँ पर सारे वर्ड जो है गड़बड़ हो गए हैं। ए जब मैंने पजल चेक की थी तब तो सारा सही था। ए प्यूमा पसंद करने वाले व्यक्ति के ठीक दाएं बैठा है और यहाँ पर एफ ए, ये देखो एक मिनट, एक मिनट मैं इसे करेक्शन कर दूं थोड़ा सा। यहाँ पर लिखा हुआ है भैया आपका, एक मिनट थोड़ा सा करेक्शन करना चाहेंगे हम, ये वाइट कर दें, ठीक है, जिससे क्लियर हो जाए आपको, गलत ना लगे। और पजल में देखो यही सब गलतियां जो है पजल को ख़राब करती हैं। मैं इसको पहले पूरी लैंग्वेज लिख देता हूँ, ठीक है, आप समझ लेना। अब हम लेते हैं रेड पेन या फिर ब्लैक, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सी प्यूमा पसंद करने वाले के सी, सी प्यूमा पसंद करने वाले व्यक्ति के ठीक दाएं बैठा है, ठीक है। सी प्यूमा पसंद करने वाले के ठीक दाएं बैठा है। ए प्यूमा पसंद नहीं करता, तो यहाँ पे हो जाएगा ए प्यूमा पसंद नहीं करता है। और आगे लिखा जी एडिडास पसंद करने वाले निकटतम पड़ोसी नहीं है। ए एफ ए का यहाँ पर एफ आ जाएगा कॉमा ए, एफ ए का निकटतम पड़ोसी नहीं है। और यहाँ पर जी एडिडास पसंद करने वाले व्यक्ति का एक निकटतम पड़ोसी नहीं है। ए हो गई भैया पजल सही, ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना, ठीक है। यहाँ पर बी है, अब देखो यहाँ पर बी रेड चीफ पसंद नहीं करता, इतना कर लिया अपन ने। आगे चलते हैं, सी प्यूमा पसंद करने वाले व्यक्ति के ठीक दाएं बैठा है। सी जो है, जो, जो व्यक्ति प्यूमा पसंद करता है उसके ठीक दाएं बैठा है, ठीक दाएं। सी जो है प्यूमा पसंद करने वाले के ठीक दाएं। तो यहां पर देखो ए प्यूमा पसंद नहीं करता तो ए के यहां पर तो आएगा नहीं, तो प्यूमा आ जाएगा हमारा कहां पर, या फिर कहे Puma, P U M A, Puma आ जाएगा हमारा ई की जगह पर। और पूमा के ठीक दाएं, तो ये इसका दाहिना हिस्सा है, तो सी आ जाएगा हमारा यूसीबी की जगह पे। सी कहाँ आ जाएगा, यूसीबी, या फिर यहाँ लिख दिया हमने सी, ये आपका बी हो गया, ये आपका ए हो गया, ये डी हो गया, ए एच हो गया, ठीक है, और ये आपका ई हो गया, ठीक। अब आगे देखो, ए प्यूमा पसंद नहीं करता है, एफ ए का निकटतम पड़ोसी नहीं है, जो आपका एफ है वो रेड चीफ की जगह पे नहीं आ सकता, मतलब कि एफ ए का निकटतम पड़ोसी नहीं, तो एफ कहाँ पर आ जाएगा, बची जगह यही है बाटा, तो बाटा की जगह पे क्या आ गया भैया, एफ आ गया, ठीक है। जी एडिडास पसंद करने वाले व्यक्ति का निकटतम पड़ो, एक पड़ोसी नहीं है, तो एडिडास के पसंद, देखो जी तो वैसे ही नहीं आता यहाँ, तो जी आपका आ जाएगा रेड चीफ की जगह पर। और ए की बात करें तो बचा कौन सा, वुडलैंड का, तो वुडलैंड का जो जूता है या फिर कहें जो जूते हैं वुडलैंड के, वो कौन पसंद करता है? ए पसंद करता है। तो यहाँ पर जो है आपकी सेकंड कंडीशन तो पहले ही जो है वो हो गई थी, ठीक है। अब आपकी यहाँ पर जो है फर्स्ट वाली कंडीशन फॉलो होती है, तो इसको नोट कर लेना, ठीक है। समझ एक बार इसको पजल को स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि आप घर से भी इसको लगाओ ना तो आपको समझ आए। समझ आया ये? आपको देखो एक पजल समझ नहीं आने वाली, आपको चार से पांच बार घर पर लगानी होगी, प्रैक्टिस करनी होगी और साथ में साथ क्लास में देखना होगा, ठीक है, तभी आपको ये समझ आने वाली है। और अगर कि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है VISION AGRI ACADEMY को तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। आगे चलते हैं अगली पजल पर, और इस दिन की आखिरी पजल है, last puzzle of the day. यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, पहले क्या है, इंस्ट्रक्शन। ये कौन से नंबर की पजल है? पांचवें नंबर की पजल है। कितने नंबर की? पांचवें नंबर की पजल, फाइव नंबर, ठीक है, पांचवी पजल है। यहां पर लिखा हुआ है P Q R S T U अधिकतम सौ अंकों की लिखित परीक्षा में अलग-अलग अंक प्राप्त करते हैं। छह अलग-अलग बैंकों अर्थात ICICI bank, Axis bank, Jammu Kashmir bank, HDFC bank, Karnataka bank और इलाहाबाद बैंक में ज्वाइन करने वाले छह व्यक्ति हैं। अंक एक पूर्ण पूर्णांक मान है और वे सभी बराबर दूरी पर केंद्र की ओर मुख करके एक वृत्त के चारों ओर बैठे हैं। तो हमें सबसे पहले क्या बनाना है बच्चों? एक वृत्त बनाना है। क्या बनाएंगे हम? एक वृत्त बनाएंगे। वृत्त के चारों ओर बैठे ना सभी लोग, तो एक हमने बना लिया वृत्त। और यहाँ पर हमने जो है क्या कह रहा है, केंद्र की ओर, तो ये हमारा केंद्र है और इसकी ओर मुख करके जो छह लोग बैठे हैं, तो एक को हमने यहाँ बैठाया, एक को यहाँ बैठाया, एक को यहाँ बैठाया, एक को यहाँ बैठाया, एक को यहाँ और एक को यहाँ। तो हमारे जो है छह लोग यहाँ बैठ गए हैं, बैठ गए हैं ना छह लोग, ठीक है। अब जो है हमने जो है इंस्ट्रक्शन पढ़ लिए, अब पढ़ना है क्या, पजल, ठीक है। तो पहले लिखा हुआ है आर कर्नाटक बैंक को ज्वाइन करने वाले व्यक्ति के दाएं ओर से दूसरे स्थान पर बैठा हुआ है, जो 69 या फिर कहें उनहत्तर अंक प्राप्त करता है। हमने बताया था कि जो हमेशा किसको बताएगा, दूसरे व्यक्ति को। तो यहाँ पर दूसरा व्यक्ति कौन सा है, कर्नाटका बैंक को ज्वाइन करने वाला। तो जो किसको बता रहा है, कर्नाटका को, ठीक है। तो आर कर्नाटका बैंक को ज्वाइन करने वाले व्यक्ति के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, तो आर हमने दिया यहाँ और कर्नाटका बैंक हमने लिख दिया यहाँ पर। समझ आ रहा है ना बच्चों? यस नो लिखते जाओ। कर्नाटका बैंक, या फिर कहें कर्नाटक, कर्नाटक लिख लिया, बैंक नहीं लिख रहे हैं, ठीक है, कर्नाटक बैंक। और इसको कितने अंक मिले हैं? 69 अंक मिले हुए हैं, ठीक है, क्लियर है। जो छह विद्यार्थियों में से तीसरे निम्न निम्नतम अंक है, मतलब कि छह विद्यार्थी उनमें से तीसरे नंबर पे है, मतलब न्यूनतम से तीसरा। तो पहले तो हम देखो first, second, third, fourth, fifth and six, six वाला हाईएस्ट है और ये आपका नीचे वाला जो है आपका लोएस्ट है, ठीक है। तो ये तीसरे नंबर पे है 69, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। पी उस व्यक्ति के ठीक बाएं ओर है जो इलाहाबाद बैंक ज्वाइन करने वाले व्यक्ति के विपरीत है, जो यू के निकट नहीं है। ये देखो हमारे लिए इंफॉर्मेशन नहीं है अभी सही, अभी हमें निश्चित जानकारी मिली, अभी हमें कर्नाटका और आर वाली जानकारी ढूंढनी है, ठीक है, ये हमने पढ़ लिया। आगे चलते हैं। क्यू दूसरे अधिकतम अंक प्राप्त करता है और H D F C bank, H D F C join नहीं करता है, परंतु उस बैंक उस व्यक्ति के बाएं से दूसरा है जो चौहत्तर अंक प्राप्त करता है। एस उस, उस व्यक्ति के विपरीत बैठा है जिसने H D F C join किया है। एस क्यू के निकट नहीं है। टी सबसे कम अंक प्राप्त नहीं करता। यहां तक हो गया। आगे देखो ये लिखा हुआ है आर के, आर इलाहाबाद बैंक ज्वाइन करने वाले व्यक्ति के ठीक बाईं ओर बैठा है। तो ठीक बाईं ओर बायां इलाहाबाद वाले का बायां कौन सा होगा? ये वाला ठीक बाईं ओर। तो कौन बैठा है भैया? आर। यहाँ पर हमें एक निश्चित जानकारी मिल गई कि नहीं मिल गई? मिल गई ना। तो इलाहाबाद बैंक हमारा कहाँ आ गया? यहाँ आ गया, इलाहाबाद बैंक। थोड़ा सा राइटिंग, हैंड राइटिंग पे मत जाना, चलो मैं इंग्लिश में लिख रहा हूं इसे, इलाहाबाद बैंक, ये हो गया, ठीक है। इलाहाबाद बैंक के बाएं तत्काल बाएं या फिर कहें निम्न एक या फिर कहें ठीक बाएं, ठीक है। तो इलाहाबाद बैंक के ठीक बाएं कौन बैठा है? आर बैठा है, ठीक है। और आर सत्तर अंक प्राप्त करता है, यहां पर देखो लिखा हुआ है आर ने कितने अंक प्राप्त किए हैं? सत्तर। जो ठीक है, आर ने कितने अंक प्राप्त किए? सत्तर अंक प्राप्त करता है। यहां तक हो गया। जो व्यक्ति एक्सिस बैंक ज्वाइन करता है वह सेवेंटी या फिर कहें बहत्तर अंक प्राप्त करने वाले व्यक्ति के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर है, ठीक है। जो व्यक्ति आईसीआईसीआई ज्वाइन करता है वह सबसे अधिक अंक प्राप्त नहीं करता। छह विद्यार्थियों में से एक अभाज्य अंक प्राप्त करता है। सबसे निम्नतम अंक कितना लिखा हुआ है यहाँ पर, एक मिनट इसको हटाते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर लिखा हुआ है आपका नीचे सबसे निम्नतम अंक जो है, सबसे निम्नतम अंक कितने हैं? चौसठ है। सबसे निम्नतम अंक कितने हैं? चौसठ है। निम्नतम अंक कितने हैं? चौसठ है। मतलब कि जो नीचे सबसे निम्नतम कितने हैं? चौसठ अंक है, ठीक है। अब देखो यहां पर उनहत्तर है तो यहां पर कितना होगा? सत्तर होगा। सत्तर के ऊपर कितना होगा? बहत्तर होगा। और बहत्तर के ऊपर कितना होगा भैया? चौहत्तर हो गया। क्लियर है? देखो यहां पर आप देख सकते हैं कि पहले सत्तर अंक कितने, उनहत्तर से बड़ा क्या हुआ? सत्तर होगा, मतलब कि अधिक अंक कितने? सत्तर। फिर सत्तर से अधिक बहत्तर दिए हुए हैं, देखो यहाँ पर दिए हुए हैं बहत्तर, ठीक है, और बहत्तर से अधिक यहाँ पर चौहत्तर दिए हुए हैं, दिए हुए हैं। अब यहाँ पर दिए देर कह रहा है कि छह विद्यार्थियों, सबसे नीचे वाली लाइन देखो, छह विद्यार्थियों में से एक अभाज्य अंक प्राप्त करता है। अभाज्य अंक यहाँ पर देखो चौसठ और उनहत्तर के बीच कितने हो अभाज्य अंक है? सड़सठ, सिक्सटी सेवन एक जो है अभाज्य संख्या है, ठीक है। सड़सठ जो है क्या है? एक अभाज्य संख्या, तो ये हमारे यहाँ पर अंक हो गए, ठीक है। यहाँ पर कह रहा है क्यू दूसरे अधिकतम अंक प्राप्त करता है और H D F C join नहीं करता है। क्यू क्या करता है? दूसरे अधिकतम अंक, तो क्यू कहाँ पर आ जाएगा? पाँचवें नंबर पर। अब हमें जानकारी चाहे इलाहाबाद बैंक, हमने देखा था पहले कि इलाहाबाद बैंक से संबंधित यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है। पी उस व्यक्ति के ठीक बाएँ ओर है जो इलाहाबाद बैंक ज्वाइन करने वाले व्यक्ति के विपरीत है, ठीक है। तो इलाहाबाद बैंक करने वाले, ज्वाइन करने वाले के ठीक विपरीत वाले व्यक्ति के बाएँ कौन बैठा है? ठीक बाएँ कौन बैठा है? पी। तो पी हमने यहाँ पर बैठा दिया, ठीक है। ठीक बाएँ कौन बैठा है? पी। तो कर्नाटका के ठीक, या फिर कहें इलाहाबाद बैंक के विपरीत वाले के ठीक बाएँ कौन बैठा है भैया? पी बैठा है, तो पी हमने यहाँ पर बैठा दिया। बैठा दिया कि नहीं बैठाया? ठीक है, पी बैठ गया। आगे चलते हैं, कोई पी से रिलेटेड जानकारी है? नहीं मिली, ठीक है, पी से रिलेटेड जानकारी नहीं मिली। जो यू के निकट नहीं है, जो आपका पी है वो किसके निकट नहीं है? यू के निकट नहीं है, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। क्यू दूसरे अधिकतम अंक प्राप्त करता है और H D F C join नहीं करता है। दूसरे अधिकतम अंक कौन कह रहा है? बहत्तर, ठीक है। तो कह रहा है जो व्यक्ति एक्सिस बैंक ज्वाइन करता है वह 72 अंक प्राप्त करने वाले व्यक्ति के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर है, यानी कि ये कहें कि बहत्तर वाले का बायां, बायां कौन सा स्थान होगा? बहत्तर के पहले एक जे हो गया, दूसरा स्थान क्या हो गया आपका? जो आपका एक्सिस बैंक ज्वाइन करता है वह आपका बहत्तर अंक या फिर कहें क्यू के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर हो गया, ठीक है, एक्सिस बैंक हो गया ये। आगे देखो, एक चीज देखो, लिखा हुआ है एस क्यू के निकटतम नहीं है, ठीक है, ये हो गया। आ, आगे एक और मतलब की लाइन लिखी हुई है, ठीक है, वह बहत्तर अंक प्राप्त करने वाले व्यक्ति बाएँ से दूसरे स्थान पर, ये लाइन हो गई हमारी, हो गई क्लियर। आगे चलते हैं, ऊपर देखते हैं, ये तो हमारा पूरा पैराग्राफ हो गया। आगे देख, क्यू दूसरे अधिकतम अंक प्राप्त हो एच डी एफ सी ज्वाइन नहीं करता है, परंतु उस व्यक्ति के बाएँ से दूसरे है जो चौहत्तर अंक प्राप्त करता है, उस व्यक्ति के अंक से जो आपका क्यू है, कौन भैया? क्यू। यहाँ पर क्या कह रहा है? क्यू दूसरे अधिकतम अंक प्राप्त करता है, मतलब बहत्तर अंक प्राप्त करता है और H D F C join नहीं करता है, परंतु उस व्यक्ति के बाएँ से दूसरा है जो चौहत्तर अंक प्राप्त करता है, मतलब कि अधिकतम अंक प्राप्त करने वाले के ठीक मतलब बाएँ से दूसरे स्थान पर कौन है भैया आपका बहत्तर या फिर क्यू। क्यू के अंक कितने हैं? बहत्तर है। क्यू के अंक कितने हैं भैया? बहत्तर है। आर के कितने हैं? सत्तर है। आर के कितने हैं? सत्तर, ठीक है।
और तीसरा 69 किसने? कर्नाटका बैंक ज्वाइन करने वाले के, ठीक है। अभी पता नहीं है कर्नाटका बैंक किसने ज्वाइन किया है, तो इसको हमें व्यवस्थित करना है। ये हमने बना लिया, इसको व्यवस्थित करना है। तो देखें अब कि ये कहाँ पर आएगा, तो बायां, ठीक है। तो 74 अगर कि यहाँ रखें और एक छोड़ के हम क्यू को यहाँ रखें और तो 74 कहाँ आ जाएगा हमारा? एक्सिस बैंक यहाँ आ जाएगा, आ जाएगा बच्चों, एक संभावना मान सकते हैं, ठीक है। तो हमारा क्यू आ गया यहाँ, क्यू के हैं बहत्तर नंबर या कहें 72, ठीक है, बहत्तर आ गए। आगे देखते हैं, ये हो गया हमारा एक्सिस बैंक, ठीक है, चौहत्तर ये हमारा बन गया। आगे चलते हैं, एस उस व्यक्ति के विपरीत बैठा है जिसने H D F C join किया है। एस उस व्यक्ति के विपरीत बैठा है जिसने H D F C join किया है। तो एस किसके विपरीत होता है? H D F C bank join करने वाले के विपरीत। तो इसे हम माने एच डी एफ सी, क्योंकि यहीं पर हम रख सकते हैं एफ डी एफ सी को, और कहीं रख नहीं सकते। तो एस हमारा यहाँ आ जाएगा, ठीक है, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो एस हमारा यहाँ आ गया, ठीक। ऐसा देखो एच डी एफ सी और कहीं रख नहीं सकते क्योंकि विपरीत में हमें एस चाहिए। अगर कि एच डी एफ सी यहाँ रखते हो आप तो इसके विपरीत में हमें एस नहीं आएगा, यहाँ रखते, सॉरी यहाँ रखते हो तो इसके विपरीत में एस नहीं आएगा, पी आएगा, ठीक है। तो एच डी एफ सी हमने यहाँ रख दिया, इसके विपरीत में हमारा क्या आ गया, एस आ गया, ठीक, क्लियर इतना। आगे लिखा हुआ है एस क्यू के निकट नहीं बैठा है, जो एस है क्यू के निकट नहीं बैठा है, ठीक है, ये भी हो रहा है। टी सबसे अंक कम अंक प्राप्त नहीं करता है, टी जो है सबसे कम अंक यानी कि चौसठ अंक प्राप्त नहीं करता। आगे लिखा हुआ है देखो, ये वाला हमने पढ़ लिया, जो व्यक्ति आईसीआईसीआई ज्वाइन करता है वह सबसे अधिक अंक प्राप्त नहीं करता, मतलब कि जो पी है वो क्या है, आईसीआईसीआई बैंक ज्वाइन नहीं करता। तो आईसीआईसीआई बैंक कौन ज्वाइन कर सकता है, आपका आर. आईसीआईसीआई बैंक कौन ज्वाइन करेगा, आपका आर. तो पी जो है आपका जो आईसीआई है सबसे अधिक नहीं करता। और अब बचा कौन सा बैंक आपका भैया, कौन सा बैंक बचा, कह रहे हैं कि टी सबसे अंक कम अंक प्राप्त नहीं करता है, ठीक है। तो अब बैंक कौन सा बच रहा है, क्योंकि एक्सिस हो गया, आईसीआईसी हो गया, एचडीएफसी हो गया, कर्नाटका हो गया, तो अब बचा आपका कौन सा भैया, जम्मू बैंक। तो जम्मू बैंक या फिर जम्मू और कश्मीर बैंक कौन सा होगा, पी के अंदर होगा, पी के अंडर में होगा जम्मू और कश्मीर बैंक। थोड़ा सा समझ लेना क्या है हैंड राइटिंग, ठीक है। तो जम्मू पी के अंडर में आ गया, ठीक है। एस यहाँ पर हो गया, एक्सिस बैंक के अंडर में हो गया, ठीक है। और इसका चौहत्तर सेवेंटी फोर हो गया, और ये क्यू हो गया। एच डी एफ सी में कौन होगा, टी। और टी में कह रहा है कितना, सबसे कम अंक नहीं होते हैं, टी में क्या नहीं है, सबसे कम अंक नहीं है। एक मिनट रुक जाइए, थोड़ा सा हम पढ़ते हैं पहले तो।
जो इलाहाबाद बैंक ज्वाइन करने वाले व्यक्ति, पी उस व्यक्ति के, यहाँ पर ये वाली लाइन देखो, पहला पैराग्राफ देखो, पी उस व्यक्ति के ठीक बाएं ओर है जो इलाहाबाद बैंक ज्वाइन करने वाले व्यक्ति के विपरीत है, जो यू के निकटतम नहीं है। जो हमेशा किसको बताता है, दूसरे को, तो इलाहाबाद बैंक के निकटतम कौन नहीं है, यू नहीं है। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा टी और आपका कर्नाटका बैंक की जगह पे आ जाएगा क्या, यू आ जाएगा। जो हमेशा दूसरे व्यक्ति को और, और हमेशा पहले व्यक्ति को बताता है, ये हमने पहले ही बताया है। अगर ये आपने नहीं देखा, अगर ये आप लास्ट लेट जुड़े हो तो आप सबसे पहले देख लेना। हमने बताया हुआ है कि जो हमेशा दूसरे व्यक्ति को बताता है और पहले को। तो यू हो गया, टी हो गया, टी हमारा जो है कम का अंक नहीं प्राप्त करता, तो एस जो है हमारे चौसठ अंक प्राप्त करता है और टी हमारे कितना, सड़सठ अंक। तो देखो सभी क्लियर हो गए। यहाँ पर अब इसको क्लीन, क्लीन कर देते हैं, ये वाली टेबल है, इसको क्या कर देना, क्लीन कर देना। तो देखो ये हो गई आपकी पजल सॉल्व। लास्ट पजल थी ये, सॉल्व हो चुकी है। एक घंटे में पांच पजल आपकी करवा दी हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा सेशन को, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे इसी के साथ आज की क्लास कक्षा आपकी समाप्त होती है। अगर कि आपको सेशन अच्छा लगा है तो subscribe our channel Vision Agri Academy और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। Thanks for watching Vision Agri Academy. मिलते हैं इसमें तो है हम एक चीज़ चलाने वाले अल्टरनेटिव, एक दिन मैथ एक दिन रीजनिंग। तो कल आपकी डीआई की क्लास है, आज जो है आपकी पजल की थी, कल डीआई की, फिर परसों आपकी क्या पजल की क्लास होगी। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।